Hello everyone, welcome back to my channel Prachit's world. आज के व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और बहुत सारे लोग ना टिप्पणियाँ देने आ गए थे पिछले व्लॉग में और उससे भी पिछले व्लॉग में। तो सबसे पहले क्या आए थे वो मैं बता देती हूँ कि दी क्या हुआ है, आप बताइए आपके घर पे क्या हुआ है। तो कुछ लोग बोले थे, तो वो तो चलो मेरे व्यूअर्स हैं जो जानना चाहते हैं क्या हुआ है कि सडनली सब लोग आए हैं। अगर मुझे व्लॉग की पड़ी होती, व्यूज़ की पड़ी होती, तो मैं सबसे पहले ही डाल दी होती कि हाँ मम्मी भैया सब लोग आ रहे हैं ताकि व्यूज़ आए मेरे चैनल पे। लेकिन जस्ट इन मतलब इतना इंसेन होना चाहिए कि चलो क्या व्लॉग डाल रहे हैं नहीं डाल रहे वो पता होना चाहिए। तो मैंने व्लॉग में कुछ ऐसा नहीं डाला था, मैंने नॉर्मली अपना व्लॉग डाला था। एंड गुजिया की रही बात, बहुत सारे लोग बोले थे कि ये बहुत घमंडी है, नहीं बताएगी क्यों आ रहे हैं सारे लोग। तो चलो जी, आप इतने मेरे को घमंडी समझते हो उसके लिए थैंक यू, लेकिन आपको भी थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए कि अगर कोई चीज़ हुआ है तो ऑब्वियसली इंसान अपना टाइम लेके ही बताएगा, ना कि आप जो जो चाहोगे वो आपको बता देगा। और अभी भी फ़िलहाल आएँगे बहुत सारे लोग कि पुआ बन रहा है, पूड़ी बन रहा है, जो भी। तो आप लोगों को बता दूँ होली है और ऐसा नहीं है कि हमारे वजह से किसी की होली नहीं मनी, किसी की क्या, रंजना और भाभी, स्पेशली भाभी के लिए आ रही है कि तुम नहीं चाहते थे कि वो अपने पति के साथ मनाए। तो मैंने नहीं बोला था भैया को आने, इनफैक्ट मैंने बोला था भैया तुम अपने ससुराल में हो तो वहाँ पे तुम अपना सेलिब्रेट करो। उसने बोला कि नहीं मेरे को मतलब चुटकी से मिलना है और मैं देखने आ रहा हूँ बाबू को, और कोई बात नहीं है मैं टिकट कर चुका हूँ तो मैं आऊँगा भी देखूँगा, फिर मैं को जैसा लगेगा मैं चला जाऊँगा, तुम इतना टेंशन मत लो, तुम पे कोई बात नहीं है। तो मैं बोली नहीं मैं मैनेज कर लूँगी, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि अगर मम्मी पापा भी आ जाएंगे तो हो जाएगा कि मैं लड्डू के पापा को ले जा कर के अपना दिखा विखा लूँगी और जो भी चीज़ें हैं मैं मैनेज कर लूँगी अगर मम्मी बाबू लोग को देखेंगी तो। अदरवाइज़ अगर पापा भी आ जाते तो भी हो जाता कि मैं घर पे रहती, पापा लड्डू के पापा के साथ दिखा देते, मेरे ससुराल से भी कोई आता तो भी चलता, लेकिन मेरा किसी को भी बुलाने का कोई इंटेंशन नहीं था, किसी की भी होली ख़राब करने की इंटेंशन नहीं थी। शायद आप लोग उनमें से होते हुए होगे जिनके घर में अगर उनके जीजा या उनके भाई, मैं बहुत लकी हूँ कि मेरी फैमिली में मेरे दोनों भाई या दोनों भाभियाँ ऐसी हैं जो ये नहीं सोच रही हैं कि ख़राब करे, वो उनके व्यूअर्स हैं। तो मैं सोच रही हूँ जब आप लोग मेरे घर में इतना सोच रहे हो तो अपने घर में तो क्या तबाही मचा के रखते होगे आप लोग। बस इतना ही बोलूँगी कि यार किसी के हर एक इमोशन का आप लोग इतने गंदे तरीके से मत फ़ायदा उठाओ कि मैं बर्बाद कर दी। बर्बाद करने वाला जैसा था क्या, होली ही था ना, कुछ तीस मार खान की कोई कोहिनूर या कुछ तो नहीं था ना जो मैं चुरा ली हूँ या कुछ कर ली हूँ। होली था, उसमें भी मैंने किसी को बोला नहीं है कि तुम आओ, आप आइए, मम्मी पापा को, किसी को कुछ नहीं बोला है। जो आए हैं ऑब्वियसली आउट ऑफ़ केयर मेरे साथ पहले भी जब भी कुछ हुआ है, मेरी तबीयत ख़राब हुई है, जो भी ख़राब हुआ है, मेरे फैमिली वाले मायके हो या ससुराल, दोनों खड़े रहे हैं। और यही जिस भाई को आप लोग बोलते हो ना कि अपनी बहन को देखने नहीं गया, कल को वो जब कहीं और जाएगा तो फिर आप बोलोगे कि अपनी बहन को देखने नहीं गया था इधर उधर घूम रहा है। तो आप लोग प्लीज़ अपनी चिंता अपने ही तक सीमित रखिए, इतना घुसने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मेरे बाकी भी फ्रेंड्स फैमिली जो भी मेरे आसपास के थे वो लोग भी आए थे। और हाँ, गुलाब जामुन खिलाया था क्योंकि ऑब्वियसली मेरे घर कोई गेस्ट आया है या मम्मी पापा आए हैं, तो मैं नहीं चाहूँगी घर का माहौल एकदम दुखी वाला ही रहे। यहाँ कोई मूवी नहीं चल रहा है कि एकदम दुख वाला माहौल है तो दुखी रहे सब लोग, नहीं, सबकी खुद की होली थी। और आप लोगों को ये लग रहा है कि दूसरे की होली ख़राब किया है, दूसरे की होली क्या ख़राब किया, हमारी खुद की होली भी तो वैसी ही हो गई ना। और दूसरे लोग तो फिर भी चलो, रंजना ने, रंजना का मुझे नहीं पता, आप लोग बहुत ज़्यादा कंसर्न है भाभी के रिलेटेड, तो भाभी ने खेली अपनी होली, अब मैं उनको नहीं खिला सकती। और हस्बैंड वाइफ खेलते हैं, मैं नहीं बोल रही हूँ कि भैया को नहीं आना चाहिए था या भैया को मैंने साजिश करके बुलाया, उनकी मर्ज़ी थी, उनको चाहते तो वो वहाँ रह सकते थे। लेकिन हाँ, उनको लगा, मेरी भाभी को भी ये लगा कि चलो, मेरी भाभी का भी कॉल आया मुझे, भैया का भी मुझे कॉल आया था। भाभी ने मुझे बोला कि पूजा दी कैसे हैं ये वो करके नॉर्मली बात हुई। और उन्होंने, उनको प्रॉब्लम नहीं है तो आप लोग को क्यों इतनी प्रॉब्लम हो रही है, मुझे नहीं समझ में आ रहा है। रही बात हमारे घर में जो आएगा जैसे भी आएगा, कल आप लोग ही आओगे बोलने के लिए कि अच्छा इसके घर मम्मी पापा आए थे, तब तो सिचुएशन आप लोग नहीं समझोगे और बोलोगे कि हाँ मम्मी पापा आए थे, इसने एक मिठाई तक नहीं खिलाई थी। तो मेरे को जो सही लगता है वो मैं कर रही हूँ। यहाँ मैंने कुछ कोरियर किया था जो मुझे आया था, ये प्लांट्स रखने के लिए किया था, तो मैं इसकी क्वालिटी देख रही थी कि क्या है कैसा है। और आप लोग को बता दूँ, होली कभी ऐसा नहीं रहा है, हमेशा ना नए नए कपड़े या फिर अच्छे अच्छे कपड़े वगैरह पहन के, बट यहाँ पे इतना मतलब अजीब लग रहा था। बट मम्मी बोली कि नहीं, सिंदूर बिंदी ये सब चीज़ें मतलब होती हैं तो तुम तैयार होके पूजा कर लो अपना, बिकॉज़ पूजा करना ज़रूरी है। और चलो मान लो, क्योंकि मैं भगवान में बिलीव करती हूँ, तो अगर कुछ गलती से ही भी हुआ होगा तो भगवान माफ़ करे। और जो भी चीज़ें हैं कुछ ना कुछ एक इंडिकेशन होती है कि चलो तुम अगर अभी अच्छे से नहीं करो। कुछ टाइम से ऐसा हो रहा था, मेरा मन भी नहीं लग रहा था एंड कुछ माहौल, आप मेरा व्लॉग भी देख रहे होगे, मैं व्लॉग्स भी बहुत कम डाल रही थी, एक एक दिन डिले करके डाल रही थी, बिकॉज़ मैं खुद उतनी खुश नहीं थी। और मेरे लिए व्लॉग इतनी प्रायोरिटी नहीं है, हाँ प्रायोरिटी है बट इतनी प्रायोरिटी नहीं है कि मैं अपने मन के ख़िलाफ़ जाके या घर में कुछ माहौल अलग चल रहा है और मैं अलग ही चलूँ। साजिश होती ना तो मेरे ससुराल तक फ़ोन नहीं जाता, और मैंने फ़ोन नहीं किया अपने ससुराल मायके कहीं पे भी, नॉर्मल बात हुई थी तो पता चला कि हाँ, मैंने बोला लड्डू के पापा को थोड़ी चोट लग गई है मम्मी, जैसा होता है मैं बताती हूँ। और जो सिचुएशन था वो एक्चुअली ये था कि हेल्थ का प्रॉब्लम नहीं था, प्रॉब्लम था थोड़ा नॉर्थ इंडियन और साउथ इंडियन को लेकर के, तो उस अकॉर्डिंगली हुआ था। तो दैट्स इट मैं इसके बाद कुछ बोलना नहीं चाहती। यहाँ चीकू की मम्मी भी आई थी, प्रेमू भी आई थी, आगे व्लॉग में दिख जाएगा। और इतना ऐसा होली तो पहली बार ही मना, सात साल के होली में। अभी लड्डू के पापा के कान में आप ईयर वो देख रहे होगे रुई तो उनका कान का जो चादर है वो फट चुका है, ईयर ड्रम, जिसके वजह से एक क्लॉटिंग भी हुई है उनके माथे के मतलब हेड में इंजरी हुई है, जिस वजह से क्लॉटिंग हुई है। आगे व्लॉग में आपको सब कुछ पता चल जाएगा, मैंने आगे डिटेल में वीडियो बनाया तो आप व्लॉग को पूरा देखिए। यहाँ पे चीकू की मम्मी को मैं सी ऑफ़ कर रही थी और ऐसा नहीं है कि अगर कुछ हो गया है तो हम, मैं पूरी कोई खुश नहीं हूँ, लेकिन हाँ मैं हमेशा से स्ट्रॉन्ग दिखाती हूँ। तो लड्डू के पापा भी अगर मैं रोने धोने लग जाऊँगी ना तो ट्रस्ट मी लड्डू के पापा दो मिनट में उनका सारा जितना भी स्ट्रेंथ है वो टूट जाएगा। तो मुझे स्ट्रांग रहना ही पड़ेगा, क्योंकि आफ्टर ऑल यहाँ पे मैं उनकी स्ट्रेंथ हूँ, वो मेरे स्ट्रेंथ है। अगर वो घबराते हैं तो मैं अंदर ही अंदर घबरा जाती हूँ, लेकिन स्ट्रांग दिखाती हूँ कि चलो है। अगर फीवर भी आता है या कुछ भी होता है ना तो मैं बोलती हूँ लड्डू के पापा कोई बात नहीं है, सब नॉर्मल है, चला जाएगा, हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। मैं खुद इससे पिछली बार जब एक्सीडेंट हुआ था, मैं खुद गई थी उनको ले करके आई थी गैराज से, आप लोगों ने सब वीडियो देखा है, तब भी मैंने वीडियो डाला था। तो अभी आप लोग कैसे सोच रहे हो कि मतलब साजिश है, टाइमिंग ऐसी है जिसमें आप लोग पता नहीं क्या दिमाग लगा रहे हो। खैर मैं, मुझे उन एक परसेंट लोगों को एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं है जो कि मुझे कभी समझ ही नहीं पाए हैं आज तक, क्योंकि दस बार जस्टिफिकेशन देने के बाद भी अगर आपको नहीं समझ आती है कुछ चीज़ों को तो let it be. बस इतना बोलूँगी, मेरी फैमिली मेम्बर्स है जिनको जब मन करेगा वो आएंगे, मुझे जब मन करेगा मैं बुलाऊँगी। और आपके घर में होती होगी ये घटिया साजिशें, आधे तो कमेंट की वजह से मेरे घर में जो भी प्रॉब्लम होती है वो होती है, तो आपके घर में होती होंगी ये साजिशें, मेरे घर में नहीं होती है। अगर ऐसी होती तो मेरे आसपास के लोग आके देख के नहीं जाते। और हाँ, ज़रूरी नहीं है ना कि घर का माहौल अगर किसी बंदे को कुछ हुआ है तो आप एकदम उसको और फील कराओ। और ये जो चीज़ें थी, हम लोग अभी प्रोसीजर चल ही रहा है कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। यहाँ पे प्रेमू मेरे को दो तीन दिन से होली के लिए बुला रही थी, बट मैं उनको बोल रही थी कि मेरा मन नहीं कर रहा है प्रेमू, तो मैं नहीं जा रही हूँ। यहाँ मैं कुछ बात कर रही थी कि हाँ प्रेमू बोल रही है कि हाफ एन आवर के मतलब आऊँगी मैं, तो मैं बोल रही थी कि अच्छा तुम थोड़ी ही देर के लिए, क्योंकि प्रेमू बस आई मिली और चली गई। थोड़ा सा गुलाल लगाई थी क्योंकि हम लोग पूजा में चढ़ाते गुलाल, तो उसने बोला कि हम लोग हम लोगों ने भी पूजा में चढ़ाया है तो गुलाल खेलते हैं, बट खेलते क्या है, एक टीका और गाल पे अगर लग गया तो ठीक है, नहीं तो कोई बात ही नहीं है। कल तो कुछ लोग आए थे लगाने, तो मैंने मना कर दिया था कि नहीं मत लगाओ बिल्कुल, बिकॉज़ हम लोगों का पूजा नहीं हुआ था तो हम लोग कुछ कर नहीं सकते।
दैट्स इट और अब आगे मैं कुछ समझाना नहीं चाहती।
दिखा नहीं सकती ना, दिखाना है नहीं है ना कि अब वो रो के कैमरे में आके दिखाए तभी जानेगा कि क्या हुआ है नहीं हुआ है।
नहीं हम बहुत स्ट्रांग है है ना?
लेकिन इनके साथ दो बच्चे हैं और हम लोग सब है और सब ठीक हो जाएगा, बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। अब तो कल दिखाना है फिर से, तो दिखाएँगे एकदम ठीक हो जाएगा।
हम्म फिर बताएँगे प्रेमों को।
फिर हम लोग चलेंगे बढ़िया से इस्कॉन टेंपल, भगवान का आशीर्वाद हम लोग लेंगे साथ में और सब भगवान अच्छा करेंगे। क्या है कि नहीं?
हाँ सही बात है।
सब भगवान है। हम दोनों तो यही बोले कि भगवान थे कि देखिए सब
वही बहुत मतलब बहुत कुछ होने से बच गया।
बचा, नहीं तो क्या होता कोई नहीं जानता उसका रिजल्ट जो जो चीज़ हुआ है। तो भगवान तो थे।
आई तो बैठे रहे कल रात में बोल रहे थे मेरे को इधर पूरा दर्द हो रहा है।
हम दोनों जब सोचे, मेरी भाभी बोल रही थी, बार बार बोली नहीं आप जाइए, हम बोले भाभी जान, बोली नहीं नहीं जाइए, कैसे नहीं जाइए आप, हमको जब सुने हैं तब से हम।
है इसको।
यहाँ पे हम लोग सब लोग थक हो के बैठ गए हैं अब खाना पीना बन गया है।
तकिए दे दे ना।
दही बड़ा खाए हैं हम लोग थोड़ा सा टेस्ट किए अभी और अच्छे से मसाला उसका बनाएँगे लोग तब फिर खाएँगे ना मम्मी।
हम्म
भाभी बुलाई थी।
सुत गया था बाबू। छोड़ दो ना खड़ा कर।
हाँ।
हम्म। चल लेकिन मन नहीं कर रहा है लेकिन कहीं जाने होने का।
भाभी बोली थी।
सुबह से बालों नहीं जाना है देखो ऐसे ही बाल है मेरा। नहाए हैं नहा के पूजा किए हैं लड्डू ला के सब लोग लगा रहा है कलर।
ये लड्डू लगा दिया है रंग। अब प्रेमू आई थी तो थोड़ा बहुत लगा लिया है लोग। यहाँ पे छुटकी को नहला दिया तो वो सो गई आधा आँख खोल के आधा वो करके लड्डू के पापा वहाँ सोए हैं। उनको भी लगा दिए। तब मम्मी घूमने आना था आप तो ऐसे आई कि पापा जी आए हैं और पापा जी का जाने का भी टिकट हो गया है।
अचानक आ गए। कल उनका अथी करके सिटी स्कैन करा के निकल जाएँगे पापा। पापा को टाइम नहीं था लेकिन हम भी सोचे थे कि आएँगे बर्थडे पर आते बनिया के या लेकिन देखा जाए।
हम आपको मना नहीं किया कि मम्मी मत आइए आप।
मना कर रही थी कि मत आइए, लेकिन माँ है लोग तो हमारा भाई तो मन नहीं मान रहा था। पापा को हम बोले कि हमारा खाली करा दीजिए टिकट हम जाएँगे। हम चूँकि इसलिए बोल रहे थे ना कि जाएँगे तो घर में रहेंगे तो बाबू बबनिया को देख लेंगे।
और
चाहे उनके साथ भी जाना होगा तो हम चल जाएँगे जाके दिखा देंगे। इसीलिए हम बोल रहे थे।
ये लोग जो हैं व्यूअर्स व्यूअर्स तो नहीं कुछ लोग हैं जो बोल रहे हैं साजिश की है। <laughs> कितना बड़ा बड़ा वर्ड यूज़ कर लेता है ना।
अरे
साजिश करेंगे आपको बुलाने के लिए सीधे नहीं बोल देंगे मम्मी आइए होली में हम लोग अकेले हैं।
अपने बच्चों लोग में साजिश क्या करना है? जहाँ ज़रूरत पड़ेगा जैसा ज़रूरत पड़ेगा वहाँ हम खड़े हैं। ये ऐसा नहीं है मनीषा है चाहे सचिन है चाहे कोई है जहाँ हमको जब ज़रूरत पड़ेगा
आ, कमेंट तो अब आ रहा है मनीषा तो मनीषा रंजना का भी होली खराब कर दिया।
हाँ सबका ज़रूरत पड़ेगा वहाँ हम लोग चले जाएँगे।
हम किसी का होली नहीं खराब किए हैं।
उधर से मनीषा भी मनीषा भी सचिन को भेज दी कि जाइए उधर से रंजना भी प्रिंस को भेज दी कि घर पे जाइए तो सब लोग
तो हम तो थैंकफुल हैं कि चलो ऐसा दिमाग वाला लोग हमारे घर में नहीं है कि भाई ये सोचे कि हमारे हस्बैंड को बुलाया जा रहा है।
तैयार था। हम्म। तुमको ऐसा गर्व होना चाहिए अपने भाइयों पर और अपने परिवार पर।
वही ना हमको वही तो थैंकफुल है कि ऐसा लोग नहीं है मेरे फैमिली में जो कि ये सोचे कि भाई मेरा ख़राब करने के लिए हमको बुला रही है।
तब
वैसे हम बुलाए नहीं, हम सबको ही मना किया, आपको ही मना किया कि मम्मी होली अभी मत वो कीजिए। क्योंकि एक्सीडेंट पिछली बार भी हुआ था, लेकिन अभी जो हुआ था थोड़ा सा वैसे था कि कंट्रोवर्शियल भी बोल सकते हैं क्योंकि नॉर्थ इंडियन साउथ इंडियन वाला सीन था। और अगर ऐसे गिर विर के होता तो इंसान वो मैनेज कर लेता। ये झगड़ा झंझट इन सब में थोड़ा सा टेंशन अलग होता है, नहीं उस टाइम दिमाग नहीं।
हम्म।
और हम लोग का, मेरा तो भाई वैसी ये जो होता है एफआईआर कोर्ट इन सब चीज़ों में दिमाग थोड़ा मेरे को लगता है थोड़ा आराम से काम लो तो वैसे होता है। बाकी ऐसे मेंटली तो काम करता ही है। अब कल ऐसा हो गया था कि छुटकी भी सोई थी, लड्डू भी था और हम जा भी नहीं पा रहे थे।
तुम तुम्हारे घर के लोग को पापा बता दिए तुम नहीं बताई थी फ़ोन से तो पापा बता दिए पापा बताए तो तुम्हारे भसुर भी तैयार हो गए थे आने के लिए।
हम्म।
फिर यहाँ से शायद प्रदीप मना किया प्रदीप
नहीं, हम ही मना किया, हम बोले कि अरे कुछ नहीं है। और हम यही बोले ना कि
परेशान मत हो
हम भी मना कर दिए।
कुछ होगा भी तो हम खुद आ जाएँगे, अगर हमको लगेगा सिचुएशन ऐसा नहीं है कि हम संभाल पाए तो हम लोग आ जाएँगे घर पे ही कुछ दिन के लिए आराम से। अगर कोई ज़्यादा वो होगा तो आप टेंशन मत ले, क्योंकि मेरे पापा जी का एज बहुत ज़्यादा, वो बहुत ज़्यादा रोने लग गए थे, घबरा गए थे बहुत ज़्यादा।
तो फिर
हमको ये भी हुआ कि यार उन लोग को क्यों बता दिया अभी इतनी जल्दी, लेकिन फैमिली में बता भी देना चाहिए क्योंकि कल को कोई भी चीज़ होगा तो रिस्पॉन्सिबल हम दोनों ही होंगे एक दूसरे के लिए, है कि नहीं?
हाँ।
कुछ भी होता है तो।
और तुम बोल भी रही थी हमको फ़ोन से कि क्यों आप बता दिए हैं घर पे अभी नहीं बताती घबरा जाएगा लोग। तो हम नहीं बताए पापा बताए। पापा को अब यहाँ आना था तो हम लोग सोचे कि ससुराल में पहले बता देते हैं कि हम लोग जा रहे हैं चाहे जो भी। तो वो बोलने लगे कि ना हम भी चलेंगे हम भी चलेंगे। तो फिर पापा बोले कि नहीं छोड़ दीजिए हम जा रहे हैं।
भैया।
मेरे बाल खींचा रहा है कि जा रहे हैं आप छोड़ दीजिए जैसा होगा वैसा हम जाकर फिर बताएँगे। तो ठीक है अभी वो अंदर से बर्दाश्त करके रखे हैं लेकिन
पिछले बार भी एक्सीडेंट हुआ था और घर से सब लोग आए थे, तो ये ना अपने आप को वही स्ट्रांग बनाते बनाते आराम से थे, लेकिन जैसे ही घर से गए सब लोग पूरा फीवर एकदम इनको कंटिन्यूसली दस दिन तक तो वैसे ही पड़े रहे थे बीमार, हल्दी दूध पी पी करके ठीक हुए। अभी वापस अपने आप को स्ट्रांग बना रहे हैं, लेकिन कूख भी रहे हैं। हमको लगा रो रहे हैं, कहाँ रहे हैं।
वहाँ रहा है। और उस जानती हो हम घर ही पर बोल रहे थे पापा से कि बर्दाश्त करते हैं वो।
लड्डू सो गया अंदर घुस के।
और फिर से प्रिंस भी बर्दाश्त कर लेता है ये नहीं करता है इसको थोड़ा भी दुख होता है अंदर पूरा रोने लगता है घबरा जाता है इसे चला भी नहीं जाता है। तो हम इसको
भैया भी हमको बोला तो हम बोले नहीं भैया होली है और तुम वहाँ पे था पहली बार। <laughs> तुम वहाँ था, बोलता है होली हम हर साल आ जाएँगे, तुम वो मत करो, हम छुटकी को देखने आ रहे हैं, हम उससे भी मिलेंगे।
अभी हम फ़्लाइट के पहले भी बोल रहे थे इसको कि मत चलो मत चलो तुम जाओ कम से कम मनीषा के पास चल जाना।
और हमको तो पता ही नहीं था कि फ़्लाइटों कर लिए हैं आप लोग। हम तो आराम से नॉर्मल हो गया था, घर पे जब बात हो गया था।
हम्म।
हम आप लोग को बोले थे हम खुद ही फ़ोन करेंगे जैसा सिचुएशन होगा। तब फिर उसके बाद से आप लोग बोले कि हम लोग पटना के लिए निकल गए हैं और हम लोग आधा रास्ता पहुँच गए हैं, है ना? तो हम बोले सही से बताइए कहाँ पे हैं ये वो, क्योंकि हम लोग खुद ही नहीं प्रिपेयर थे और हमको नहीं था कि हाँ मतलब आ जाएँगे, लेकिन अब जो भी चीज़ होता है घर पे तो हर चीज़ बात करते ही हैं लोग तो ऑब्वियसली पता चलेगा।
हम्म।
अब इस इंटेंशन से अब सोचेंगे कि मतलब आए या ना आए तो घर पे ही नहीं बताए तो इंसान तो इधर जिएगा, कुछ भी करेगा, किसी को पता ही नहीं चलेगा। इससे अच्छा हम लोग तो सब बात भाई बताते हैं कि हाँ मम्मी आज यहाँ जा रहे हैं, चाहे वहाँ जा रहे हैं, ताकि पहले भी आप बोलती हैं दोनों फैमिली में एक जगह पता होना चाहिए, ताकि कभी कुछ हो भी फ्यूचर में तो हम लोग को हो कि हाँ चलो आइडिया है कहाँ पे।
हाँ। हम बोलबे करते हैं तुमको हमेशा ही बात बताते हैं।
शादी हुआ तो तभी से बोलती हैं कि नहीं एक फैमिली में कम से कम पता होना चाहिए, झूठ नहीं बोला जाता है। तो वही अभी फ़िलहाल तो लड्डू पर रेस्ट कर रहे हैं, बैठे हैं लड्डू और प्रेमू, आधा तो लगा दिए हैं अबीर। और चीकू की मम्मी भी आई थी आज, पूजा वगैरह किए हैं, लेकिन अबीर वगैरह कुछ नहीं खेले थे हम लोग रंग वंग तो, क्योंकि खाना पीना ही जो भी बनाए थे हम लोग, दही बड़ा दूध पुआ मम्मी बनाई, फिर यही सब बनाते बनाते अभी भाभी का फ़ोन आने लगा, मेरी जेठानी जी का, तो वही सब करते करते ही टाइम हो गया था। अब हम लोग शाम में थोड़ा बहुत, क्योंकि अबीर चढ़ाए हैं तो वो अबीर हम लोग भाभी हैं देवा हैं सब लोग लगाएंगे। और बस I hope कि सबका, और कुछ लोग तो बहुत बिलो बेल्ट जा कर के कमेंट करें मेरे पर्सनल रिलेटेड कि इसको कुछ हुआ है तो मेरे को कुछ नहीं हुआ है, मैं ठीक हूँ बिल्कुल, और मुझे कुछ होगा तो पूरी फैमिली नहीं आती। हाँ मम्मी को मैं बोलती तो मम्मी पापा या मम्मी किसी भाई के साथ या फिर भैया के साथ या फिर प्रिंस के साथ आती। और मेरे को ये भी नहीं पता था कि प्रिंस घर चला गया है। हम ये भी बोले मम्मी घर अकेला हो जाएगा, आप आइएगा तो मत आइए, है ना। लेकिन आप बोले कि नहीं हम लोग निकल चुके हैं।
हम्म।
निकलने के बाद हमको पता चला कि आ रहे हैं लोग। तो और अगर मेरे को ऐसा होता ना कुछ मतलब कि मेरे साथ ही मनाए तो हम तो सीधे बोल देते मम्मी यहीं पे होली मनाने आ जाइए। साजिश कोई थोड़ी करता। भैया भाभी आई होंगी पक्का। ठीक है, तो इस ब्लॉग को रहने देते हैं यहीं पे और मिलते हैं बहुत जल्दी अगले ब्लॉग में। Bye bye, till then take care.